अब एक चीज समझो ये टायर का जो पूरा स्क्राइप है ये जो यूस टायर है सबसे पहले आगर आप देखोगे तो इनकी पैकेजिंग देखो किस तरीके से इसको पैक किया गया है ये लोही की वायर का यूस किया गया है जिससे की पहले ना सारा समान आप देखोगे चारो तरफ इसी पैकेजिंग में आपको मिलेगा ट्रकों में यह लोड किया जा रहा है यहां से लोड होके कि इंपोर्ट होके आया है तो यहां से लोड होके यह जहां जहां जिस यूनिट पे इसकी जुरुवत है यह वहां वहां जाएगा यानि एक इंपोर्टर अपनी यूनिट पे मंगाएगा बेसिकली जो scrap आता है वो manufacturers के लिए आता है manufacturers raw material use करते हैं और उसके बाद उससे finished goods तैयार करते हैं तो आप भी scrap को import करा सकते हैं ये पूरा tire का scrap है सारी facility आपको इस container freight station के अंदर मिल जाएगी So students, अब आपके सामने हैं ये flat rack cargo मैंने आपको class में बताया था कि flat rack cargo क्या होता है सबसे पहली चीज़ अगर हमें कोई oversize product चाहे वो machinery हो, चाहे वो pipes हो, चाहे वो boilers हो अगर हमें भीजने हैं तो हम flat rack cargo का use कर सकते हैं देख सकते हो इसके अंदर पूरे springs वगेरा की facility है चारों तरफ से आप इसको बान भी सकते हो अगर आपके बड़े boiler, pipes या machinery है इसको OOG भी बोलते हैं, out of gauge भी इसको बोला जाता है कोई बोले OOG cargo या out of gauge cargo में हमें माल भेजना है तो आपको ये चाही होगा, यानि it means वो flat rack cargo की बात कर रहा है तो ये चीज़ ध्यान से समझे कि अगर आपका product oversize or overweight है चाहे बस भीजो, crane भीजो, वो सारी की सारी इसी के अंदर जाती है जो आप देख रहे हो, metro का construction चल रहा है, metro के डबबे कहां से आ रहे हैं और कैसे आते हैं, वो सारे के सारे flat rack में होंके आते हैं तो यानि oversize और overweight product भी आप import करवा सकते हो और export कर सकते हो अब ये सामने देखो अब कंटेनर की unstuffing कैसे की जा रही है, देखो अंदर से माल आया हुआ है, माल से फॉक लिफ्ट पे कैसे उठाया और उसके बाद अब ये सारा का सारा माल यहां पे कट्था किया जा रहा है और उसके बाद ये ट्रक में लोड होगे चला जायागा जे देखो चालिस फिट का कंटेनर पूरा भर के आया हुआ, अगर आप सामने देख रहे हो देखो प्रॉपर सिस्टमाटिक तरीके से अनलोड किया जा रहा है और पूरी वाइरिंग का यूज किया गया है पैकेजिंग करने के लिए देखें इंपोर्ट एक्सपोर्ट बिजनस में क्लियर एक बात बता हूँ यार देखो, ऐसे ही खड़े होके सीखोगे स्ट्रेट फॉर्वर्ड है कि जब तक चीज सामने दिखेंगे नहीं तब तक समझ नहीं आएगी अगर मैं आपको मैनुवल देदू गाड़ी चलाने का तो गाड़ी में सीख पाओगे लेकिन अगर गाड़ी में बिठाऊंगा और तब सिखाऊंगा तो डेफिनेटली सीख लोगे देखो आईए अब आगे चलते हैं करुट अब यूद कर माल करने गाड़ी वाल कर दो कर दो कि मिन आएगे कि भाड़्ट कि अव्ड़ी कि वाल कि वाल प्रप्राइब निया चाहा है कि अबतार हुआ कर दोरी कि यढिसे पुटराइ़ साल टप्ल denk दो दो अइच यज स्वयर बरता हुआ झाल